तो गाइस क्या हाल चाल है वाजब गाइस अनिफ ये और आज की स्वीडियो में बात करेंगे हाव तो गेट एक्सेप्टेड इफ यार उजिग अ ब्लॉगर एंड यूँग तो कैसे आप ब्लॉगर में अपना एकाउंट चला सकते हो बिना दोमें बाइक यूए दोमें के लिए बहुत सारे चीजे है तो कैसे कैसे काम करती है ब्लॉग के लिए आपको गंहीं पता है तो आप मेरे वीडियो से देख सकते हैं वीडूपल आ तो आप ब्लॉगर पर जाते हो ब्लॉगर ब्लॉग बनाते हो और इसके बाद आटिकर लिखते और कभी-कभी domains buy करते हो, जो AdSense का एड लगाने के लिए, तो अगर आपको domain नहीं buy करना है, आपका budget नहीं है, तो कैसे आप अपने blogger के जो blog spot के जो URL से अपना AdSense चला सकते हो, तो कैसे यह काम करता है, मैं आपको बता देता हूँ, तो AdSense के लिए आपको approve होना पड़ता है कुछ blogs लिखने हैं पड़ते हैं, कुछ articles लिखने हैं पड़ते हैं, और कुछ time के लिए आपको wait करना पड़ता है, तो ऐसे करके AdSense काम करता है, तो मेरा एक blog है, मैंने चालू किया था, और हो कैसे accept हुआ, तो मैं आपको इसकी story बता आता हूँ, और आप कैसे कर सकते हो, अ मैंने उसका ID कोई खरीदानी है, कोई domain buy किया होनी है, तो मैंने simple सा blogger का ID बनाया था, देख सकते हो कि text shows में है कुछ, तो इधर मैंने blogger का ID बनाया और मेरा ऐसे passion था लिखने का, तो मैं ऐसे लिखने लगा, तो बहुत सारे articles मैंने लिखे हुए थे, 10 से 15 लिखे हुए थे, तो मैंने उसको delete कर दिया है, क्योंकि मैंने WordPress पे भी एक बनाया था, तो इधर मैंने delete कर दिया है, पर बहुत सारे articles इधर 31 है, फिर भी मेरा blogger ID कैसे accept हुआ एक्सेंस के लिए, तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको just wait करना है, और उसके बाद आपको articles लिखने है, तो र freelancer उस पर जा सकते हो, उस पर काम करा सकते हो, तो अगर आप इस पर वीडियो चीए, तो अभी बता देना, मैं उस पर वीडियो बना दूँगा, तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कैसे accept होना है, तो जैसे कि आपने blog बनाया और उस पर article लिखे 30, 40, 50, 60 जितने लिख लिए, तो आपको फट से सब नहीं लिखना है, आपको आराम-ाराम से लिखना है, जैसे कि एक दिन में दो आर्टिकल लिख रहे हो, तो लिखो, तो दो लिखने गरव आपको next day जिस दो लिखने, तो आप continuously आपको लिखते जाना है, और उसके बाद आपको थोड़ी शॉइंड की इदर लिखा रहे गा, अगर आपका ब्लोग accept नहीं हो रहेंगा, तो आपको Ads का कुछ forum जैसा है, instructions रहेगा, अगर आपको Except हो जाता है, तो आपको Ads कीदर डिखाने, बहुत सारे लिखा हुआ है, आपको just देखना है और उसको Yes कर देना है, simple Ads दिखाना है एको दो तीन महिना रुका हुआ था मेरा एक्सेप्ट हो गया और मैने 31 तो इतने आटिकस लिखे पर आप देख सकते हो कि मेरे इदा आटिकस उपराने भी है नहीं भी थे तो मैंने बहुत पर आटिकस लिखे हुए थे तो मैंने अपने लेटिस वाली डिलीट कर दियो कि मेरा थोड़ा पुराना ब्लोग है अगर आपको नए ब्लोग में एक्सेप्ट होना है तो तीन महिना या दो महिना वेट करना पड़ता है तो अगर आपको डोमेन नहीं बाई करना है और एक्सेप्ट होना है तो आपको थोड़े आटिकस लिखने पड़ेंगे और आटिकस करना है तो डोमेन और होस्टिंग बाई कर सकते हो तो अगर आपका पैशन है और आपको बढ़ा करना है कुछ जैसे कि आपको अच्छी वेबसाइट अच्छा ब्लॉक करना है तो पैसे के लिए मच जाएए पहले अपने अपने अटिकल्स कीजिए और अपने ब्लॉक पे जो नहीं लिखू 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 तो ऐसे करके नहीं करेगा अगर आपको इसका पुरा इंफोर्मेशन चीहे तो मैंने लिंक में उसका instruction manual दिया है कि कैसे काम करता है तो इस पर manual पर लिखा होए कि इतने months लगते है कभी-कभी जल्दी हो जाता है तो instructions पर बहुत साथ instruction लिखे होए पर कभी-कभी ब्लोग आटोमेटिकल एकसेप्ट हो जाता है तो ऐसे करके आपका ब्लोग और एकसेप्ट होता है अगर आपको इतना वेट नहीं करना है तो आपको simply क्या करना है पता है कि आपको जो गोडेडी या कोई भी website है जा पर domain buy होते हो आप पर जाना है और save to same आपको domain buy कर देना है और उसके बाद आपको जस उस पर जो domain add कर देना है ब्लोगर पर तो ब्लोगर पर होने के बाद आपको simply adsense apply करना है अगर आपको adsense apply हो जाता है गूगल को लगता है कि वाइस पर आप आप शो होनी अच्छा है इस content अच्छा है बहुत अच्छा content है और automatically आपका adsense active हो जाएगा जस्त 15 से 20 इस दिनों में तो ऐसे गर कि यह दोनों चीज़ काम करता है आपको free में करना है तो आपको थोड़ा अच्छाँ झार कि बहुत दो हो जगएगा टापको लाएगा बहुत